गाइस टुडे हम बर्फी बनाने जा रहे हैं और वो भी बिना गैस को यूज़ किए बना। क्या आपको लग रहा है कि ये बर्फी जो है हमने बिना गैस को यूज़ किए बनाई है और वो भी सिर्फ 5 मिनट में? डोंट वरी गाइस, खाने में भी ये बहुत टेस्टी है और बिल्कुल milk barfi के टेस्ट की है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम शुगर को मिक्सर में ग्राइंड करके पाउडर बना लेंगे। अगर आपके पास पाउडर शुगर है तो यूज़ कर सकते हैं। ये हमने लिया है डेसिकेटेड कोकोनट जो 3/4 कटोरी ली है और इतनी ही हमने चीनी भी ली है। 3/4 कटोरी हमने नारियल लिया है और 3/4 कटोरी ही चीनी। दोनों को मिक्स कर लेंगे और इसमें डालेंगे मिल्क। मिल्क आप धीरे धीरे डालें, 1/4 कटोरी ले लें, पर धीरे धीरे पहले थोड़ा डालें, फिर जैसे जैसे आपको लगे कि और डालना है तो डालते जाएं। एक साथ गलती से भी आप मिल्क को इसमें ना डालें। अब इसमें डालेंगे ये एक कटोरी अभी हमने लिया है, ये है मिल्क पाउडर जो कि मैं यूज़ कर रही हूँ स्किम्ड वाला। आपके पास स्किम्ड हो तो अच्छा है, क्योंकि अगर आप डायरी वाइटनर वाला लेंगे तो चिपचिपी बनेगी। ये हाफ कटोरी मैंने मिल्क पाउडर बाकी का और ले लिया है। दोनों चीज़ों को मिक्स करेंगे। ये देखिए, धीरे धीरे इसे डालते हुए मिक्स करेंगे। अगर आपको लगे कि आपको मिल्क की दूध और डालने की ज़रूरत है तो आप डाल सकते हैं। मिल्क को गलती से भी इस मिठाई को बनाते हुए एक साथ ना डालें, पहले थोड़ा सा डालें और जैसे जैसे आपको ज़रूरत लगे और डालते जाएं। ये देखिए हमारा ये मिक्सचर रेडी हो गया है। अब इसकी कंसिस्टेंसी आप चेक कर सकते हो। इसे इस तरह से चम्मच से मिलाएंगे और अब एक प्लेट को ग्रीस कर लेंगे घी से और ये मटेरियल हम इसमें निकाल लेंगे। मटेरियल को इसमें निकालेंगे। आप देख सकते हो मटेरियल बहुत बिल्कुल ठीक बना है और ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा। फिर भी हम इसे रेफ्रिजरेटर में रख देंगे थोड़ी देर के लिए। 15-20 मिनट के बाद हम इसे निकालेंगे तो ये हार्ड हो चुका है और इस, और इसने एक डो की फॉर्म ले ली है। अब आप बटर पेपर ले लें या फिर मेरी तरह से कोई भी पॉलीथीन यूज़, यूज़ कर लें। अब उसमें रखकर हम इसे बेल लेंगे। बिल्कुल इसकी थिकनेस हम बिल्कुल बर्फ़ी की तरह ही रखेंगे क्योंकि हम बर्फ़ी ही बना रहे हैं। अब ये देखिए गाइस, चारों तरफ से हम इसके एजेस को इस तरह से इक्वल कर लेंगे और फिर से इसे इस तरह से हल्का बेल लेंगे।
और किसी भी चीज़ से इसे स्मूथ करेंगे ताकि इसका जो सरफेस है बिल्कुल क्लीन और स्मूथ दिखे। ये हमारी बर्फ़ी रेडी है और अब मैं इस पर ये सिल्वर वर्क लगा दूँ। गाइस बिलीव मी, 5 मिनट में बनने वाली ये मिठाई खाने में भी बहुत टेस्टी है और बहुत जल्दी से बन भी जाती है। थोड़ी देर के लिए इसे फ्रिज में रखेंगे और उसके बाद इसे फ्रिज से निकाल लेंगे और ये आपकी बर्फ़ी रेडी है। अब हम इसे कट कर लेंगे, चारों तरफ से इसकी एजेस क्लीन कर लेंगे ताकि ये बिल्कुल मार्केट स्टाइल में हमारी बर्फ़ी रेडी हो। और इसके पीसेस को कट कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छे से कट रहे हैं मक्खन के जैसे। इस तरह से हम पीसेस को काट लेंगे अपनी मनपसंद की शेप में। और अब इस तरफ से भी हम इसे निकाल देंगे, एक्स्ट्रा पीस को निकाल देंगे और बिल्कुल स्क्वायर में इस बर्फ़ी को हम काट रहे हैं ताकि ये दिखने में भी बहुत अच्छी लगे। इस तरह से आप पिज़्ज़ा कटर या नाइफ की हेल्प से इसे काट लें और बस आपकी ये बर्फ़ी रेडी है। 5 मिनट में बिना गैस जलाए कोई भी इसे बना सकता है, जिसे कि कुकिंग का ज़्यादा एक्सपीरियंस ना हो। अब हम इसे डिब्बे में डाल रहे हैं और आपको दिखाते हैं। देख सकते हैं हमारी कितनी सारी ये स्वीट रेडी हो गई है। कभी आपके घर में गेस्ट आए और कुछ भी ना हो तो आप ये 5 मिनट में रेडी कर सकते हैं। ये हमारी बर्फ़ी बिल्कुल रेडी है और आप भी इसे ट्राई करके देखें। ये दिखने में जितनी अमेजिंग है, खाने में बहुत टेस्टी है। और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना ना भूलें और हमसे जुड़े रहें। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें अगर आपको हमारी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो। अब हम चलते हैं, आपसे फिर से मुलाकात होगी एक नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye, take care and see you again.